नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका शुभ जन्मदिन आयुष्मान भव में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. आज का दिन 11 मार्च, आज की तारीख 11 मार्च, दिन बुधवार। किसी भी वर्ष 11 मार्च को अगर आप पैदा हुए हैं तो ये कार्यक्रम आपका कार्यक्रम है। आपको हम बताते हैं कि पूरे वर्ष किस तरह से आप अपने जीवन शैली को लेकर के चलें, आपके साथ किस तरह की घटनाएं घट सकती हैं, आपका हेल्थ किस तरह से रहेगा, आपकी Love Life कैसी रहेगी। तो अगर आप 11 मार्च को पैदा हुए हैं तो ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत मायने रखती हैं। जान लीजिए और तैयारी कर लीजिए। शुरुआत करते हैं सबसे पहले 11 मार्च को पैदा हुए लोगों की शिक्षा के विषय में। पढ़ाई का अवसर बहुत मिलेगा। अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर, दिसंबर, फरवरी जबरदस्त उछाल आएगा। बोर्ड के रिजल्ट्स बहुत फेवरेबल तो नहीं है, लेकिन फिर भी अप टू मार्क रहेंगे। कोई और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे रहे हैं आप तो अगस्त और अक्टूबर के बीच स्थिति सामान्य है। व्यापारिक दृष्टिकोण से अप्रैल अच्छा नहीं जाएगा। बिजनेस में कुछ घाटे हो सकते हैं, कोई दोस्त आपको चीट कर सकता है। पार्टनरशिप जून जुलाई में लगभग टूट जाएगी। अगस्त सितंबर बिजनेस में जमीन जायदाद में लॉस, लॉस होगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से पार्टनरशिप पुनः टूटने के अवसर नवंबर और फरवरी में बन रहे हैं। विदेश से बिजनेस शुरू कर सकते हैं जनवरी और मार्च के बीच में, जनवरी मार्च 2021। प्राइवेट सेक्टर अप्रैल, मई, अगस्त, सितंबर, दिसंबर, फरवरी नई नौकरी की संभावनाएं इन महीनों में प्रबल हैं। आपको बस एफर्ट करना है। बड़े अवसर आपको प्राप्त होंगे। सकारात्मक सोच आपकी विकसित होगी। <coughs> अनुकूलता आपके साथ बहुत गहराई से जुड़ी रहेगी। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए अप्रैल जुलाई बहुत बढ़िया है। अगस्त सितंबर में बॉस के साथ तनाव हो सकता है। अप्रैल और अक्टूबर के बीच में एक आध बार कुछ जमीनी विवाद भी पैदा हो सकता है। अप्रैल के पहले नहीं, अक्टूबर के बाद नहीं। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए दाम्पत्य जीवन बताऊंगा मैं। पहले सरकारी क्षेत्र वालों के लिए प्रमोशन के चांसेस फरवरी में बन रहे हैं।
विदेश यात्राओं के लिए गवर्नमेंट सेक्टर वाले अगर प्रयास कर रहे हैं, कौन गवर्नमेंट सेक्टर जो 11 मार्च को पैदा हुए हैं ऐसे जातक, तो उसके भी लक्षण बहुत प्रबल हैं। दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की विशेष दिक्कत नहीं आएगी। रिश्ता आपका मधुर रहेगा, पति पत्नी के बीच तनाव खत्म होगा। मार्च का लास्ट और सितंबर का लास्ट कुछ तू तू मैं मैं बढ़ सकता है, लेकिन वो कुछ ही है। इन बिटवीन संतान के जन्म की संभावना जुलाई और सितंबर के बीच में संभव है। धन की कमी दूर होगी, पैसे की दिक्कत दूर होगी, पैसा आपके पास खूब आएगा। पति पत्नी के बीच तालमेल दो सितंबर ऑनवर्ड्स फिर ठीक होने लग जाएगा। लंबे ट्रिप पे जा सकते हैं। फरवरी मार्च का समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। लव लाइफ थोड़ा सा टफ है। लव लाइफ में स्टार्टिंग में ही कुछ समस्या गंभीर रूप ले रही है, उसके बाद समय अनुकूल रहेगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अनुकूलता लेकर के आएगा, सकारात्मकता लेकर आएगा, परेशानियों का अंत होगा और सब कुछ बहुत शुभ होगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक और घुटने की तकलीफ पूरे वर्ष लेके जा रही है। आंख और शुगर भी थोड़ा सा बढ़ा हुआ, आंखों की प्रॉब्लम और शुगर मतलब आंखों का चश्मा नंबर बढ़ जाएगा और शुगर आपका बूस्ट करेगा। मार्च लास्ट सितंबर लास्ट, बस। प्रयोग क्या करना चाहिए आपको? सात पीपल के पौधे पब्लिक प्लेस पे लगा के तीन बच्चों को खाना खिलाना है। और जिनकी आज शादी की सालगिरह है, लाल पुष्प पत्नी पति और पत्नी मिलकर किसी पीपल के नीचे रख देना है, एक दो फूल लाल रंग का, और किसी कन्या की शादी में मदद करना है। बस। चलते हैं, मुलाकात करेंगे तेरह चौदह पंद्रह सोलह पटना, माफ़ कीजिएगा, तेरह चौदह पंद्रह सोलह अहमदाबाद, पटना भी आ रहे हैं, जून में आएंगे। और इसके बाद बीस इक्कीस बाईस बेंगलोर, सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस मार्च इंदौर। दिए गए नंबर पे अपना नाम, शहर का नाम लिख के भेज दें, अपॉइंटमेंट मिल जाएगा। Thank you, नमस्कार, श्री राधे।